यूपी के बुलन शहर में गैस का टैंकर रोड पर अचानक पलटने से शेतर के लोगों में अफरा तफरी मच गई वहीं आटमिक परमानु केंदर नरोरा के गेट पर टैंकर के पलटने से बड़ा हाथसा होने से टल गया लेकिन गैस टैंकर से गैस के रिसाव को देखते हुए पुलिस ने एतिहाद के तौर पर आसपास के मकानों को खाली करवाया है फायर ब्रिगेट गाडियों और क्रेन मशीनों को मोके पर बुलाया गया है जानकारी अनुसार बुलन शहर के नरोरा रामगाट रोड पर नरोरा प्रमानु केंदर के समीप खंबे से टकरा कर संधिक परस्तितियों में इंडेन गैस का टैंकर पलट गया गैस के टैंकर पलटने से शेतर के लोगों में अफ्रा तफरी मज गई और लोग घर छोड़कर भागने लगे टैंकर के रोड पर पलटने से टैंकर से गैस का रिसाव होना शुरू हो गया मोके पर पहुंची पुलिस ने गैस के रिसाव को देखते हुए आसपास के मकानों को खाली करवाया है पुलिस ने सुरक्षा की दृष्टी से टैंकर के पास का रास्ता बंद कर लोगों को टैंकर के पास जाने से रोका गया पुलिस ने अलिगड के इंडियन गैस के कारे आले में संपर्क कर कारे आले से गैस के रिसाव को रोकने के लिए टीम को बुलाया गया है जो अलिगड से रवाना हो चुकी है आवा गमन पूरी तरह से उस रूप के रुपन्द कर दिया गया है अलिगड में इंडियन आइल की जो सेप्टी टीम है उसको बता दिया गया था वो तसमद्रेवेट के भीतर मौके पर पहुंच वही है दो तीन क्रेने ओहां मौके पर मंग वाली गई है जैसे ही सेप्टी ट लुष्ट ग्रीन लॉण्स स्टे अफ लाइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें धन्यवारी